करेंगे उतरभारत में कडाके की ठंड जारी है यूपी में कोल्ड डे कंडीशन का बुरास है प्रदेश्व में सबसे ठंडी रात च्छासी रही पहाडों पर बर्फबारी से गलन बड़ी है वही पाराद दो से तीन डिग्री तम और ज्यादा तीन दिन में सबसे कडाके की कडाके की ठंड लगातार प्रदेश में पढ़ रही है कडाके की ठंड से लोगों को खासा दिक्कतों का भी सामना करना पढ़ रहा है उतरभारत में कडाके की ठंड जारी है यूपी में कोल्ड डे कंडीशन का बुरा असर है प्रदेश में सबसे ठंडी रात ज्वासी में रही वही पहाडों पर वर्फ बारी से गलन बढ़ी है पारा दो से तीन डिग्री कम और ज्यादा हुआ है दिन में सबसे ज्यादा कडाके की ठंड मेरट में पड़ी है वही राक को सबसे कडाके की ठंड ज्वासी में पड़ी है ज्वासी में नियुनितम पारा तीन दिशमलो दूर डिगरी सल्सियस रिकॉर्ज हुआ है राजधानी लकनों में कड़ाके की ठंड ने लोगों को परिशान कर रखा है जिस तरीके से लगातार शीत लहर चल रही है उसी के चलते लोग अपने आपको बचाने के लिए कहीं न कहीं से अलाव सेखने का काम करें और आप देख सकते हैं इस समय हम के सरबाग इलाके में मौझूद हैं लगातार यहाँ पर तमाम लोग हैं जो ठंड से बचने के लिए आग जला रहे हैं और कहीं न कहीं से नगर निगम के जो दावे होते हैं कि हर चौराहे पर अलाव रखे गए हैं इस तरीके की विवस्थाएं कितनी सही हैं इसको जानने के लिए भी लोगों से बातचीत कर लेते हैं अब देखने वाली बात यह होगी कि इसको देखने के बाद नगर निगम के अधिकारी लापरवा अधिकारियों पर किस तरीके की कारवाही करते हैं लखनाव से वीडियो जनलिस्ट दुर्गेश के साथ संदीप खेर भारस समचार बीती एक सब्ता से लगता ठंड का प्रकोब देखने को मिल रहा है आपको बता दे कि जहां एक तरफ सीत लहरवा ठिटर में ठंड से दोचार होना पड़ना वहीं कोहरी की चादर से राहगीरों को भी आवा गवन में काफी दिकतों का सामना करना पड़ रहा है हम इस समय राइबरेली के राइबरेली सुल्टानपूर राजमार्ग एसलित कोवर्बेश के पास मौजूद हैं यहां के तस्वीरे आप देख सकते हैं किस तरह से कोहरी की चादरों से जो है आस्मान पटा पड़ा हुआ है विज्वल्टी इतनी ना के बराबर है कि लोगं राइबरेली में अगर पारे की बात किया तो चार डिगरी के आसपास यह पारा जो है पहुँच चुका है कई ने कई ठंड से लोगों को काफी दिक्कतों का शामना करना पड़ रहा है इधर की तस्वीरे दिखाएंगे दिन का शमय है किस तरह से कोहरी की चादर से जो है आ पानों की रफ्तार ना के बराबर हो सुकी है क्योंकि लगातार ये ठंड का पारा बढ़ता हुआ जारा और कोहरी की चादर भी देखने को मिल नहीं है कहिने कहीं आमजन जीमन भीजा ठंड में अस्तिवस होता हुआ दिखाई दे रहा है रोहित मिस्रा भारस समाचार राइ प्रकार के इंदजाम वराडसी में किये गए है प्रशासन के द्वारा किस प्रकार से लाओर रंबसेरों की विवस्था की गई है ताकि लोगों को ठंड के प्रकौप से बचवाया जा सके विदीत विदीत प्रशासन के लोगों को ठंड से बचाने के लिए रस्वक वह पर जो तापमान है वो क्या रिकॉर्ड किया गया है प्रशासन के लिए पूरी कराई आती है सभी जनपत के जिलादिकारी के साथ अन्य अदिकारी को जो है निर्देशित किया जाता है कि थंड से किसी को दोचार होना पड़े लेकिन अगर राइवली जनपत की बात कि तो रहे जनपत में आवशाओं का अंबार देखने को मिल र कर लेकर जिलादिकारी के स्देश चिसे के ड्वा-धिकार ऑउकास की बात करती है व Griff आती ह침 अगर जिर्द कि वार्हल है तो पहास का थाम के बात कि भी शृक ने चलाए ज़ता है तो मादवी विजशक गुप पिश्चक है उनके द्वारा जो है ज्यापन दिया एता है उसके बाद जीलादिकारी जो है आवकास की बात करती है और बीती राज जो है चार नौ से लेकर बारत के विजयालाओं को साध जनुरे तक बंद किया जाता है तो कहीं न स्टेंड का पूको काफिस देखने परिवार का पूसर करना होता है तो कहीं ने कहीं जुस्किते राहगीर वह जो है जो निशला तब कर दोचार होना पढ़ रहा है क्योंकि वह उनको पर नहीं लिकलेंगे अपना कामकाद नहीं करेंगे तो ताप दोचार के भोजन बनना मुश्कुल हो जाएगा तो कहीं ने कहीं जो निशला तब का उसको थंट से जादा दिकलतों का सामना का पढ़ना है वह जो हाई सुसाइटिक लोग उस अपने घर में रूम हीटर लगा के या आलाउत आपके अपने बचाओ कर रहे हैं वह आलादिकारी आलाउत आपके बचाओ कर रहे हैं लेकिन जो अगर बात करी जाए तो एक तारिक से लेकर यानि आस तक की बात करें तो लगातार जो ठंड का सित्म है वो बढ़ता जा रहा है जिस तरीके से शीत लहर और जिस तरीके से गलन भरी ठंड पढ़ रही है धुंद की वज़ों से सड़कों पर लोगों ने निकलना कम कर दिया है और उसी के सासत कई न कई से लोगों को तवाम तरीके की दिक्कतों का सामना करना पर रहा है ये भी देखा जाता है कि विजबिलिटी कम होने की वज़े से जो हाथ्तों की संख्या होती है वो बेहद ही जादा बढ़ जाती है अब देखे अगर वेवस्ताओं पर आ जाते है तो रैन बसेरों की तो देखे जो वेवस्ता है वो राज़ानी लखनों में की गई है खुद जिला प्रशासन की तरफ से खुद नगार विकास पंतरी एके शर्मा खुद मुआयना करते हैं वहाँ पर पहुंसे और उसी के सासत बहां के लोगों से मिलकर उनकी तमाम वेवस की बात करी जाए चुकि अलाओ की जो वेवस्ता होती है वो पर्टिकूलर किसी एक के लिए नहीं सभी लोगों के लिए होती है लेकिन जब राज़ानी लखनों में निकलते हैं तो चोराहों पर कही पर भी अलाओ जलते हुए नहीं दिखाई देते हैं लोग कूडे से या जिस तरीके से लगातार कोरा पार रहा है तृष्णा मेरे पीछे की तस्वीर भी आप देख सकती है कि इस तरीके से लगातार देखिए सड़क पर जो है वो सनाटा नजर आ रहा है क्योंकि ये वो सड़क है जो कैसे लगातार यहाँ पर आवागावन चालू रहता है लेकि ठंड जिस तरीके से देखे लगातार बढ़ती जा रही है उसे बुजर्ग परशान हो रहे हैं जानवर परशान हो रहे हैं क्यों कि जानवरों के लिए देखे इस तरीके की कोई वेवस्ता नहीं करी जाती है ये खुले आसमान के नीचे उनको रहना पड़ता है वो चाहे सड प्रति बली हुई है चछन्ड के चलते कि एक एक आधि एक डिश्च पयासिंग चाहिए कि अभी पांच निगरी से चला है लेकिन लगाता था फ़सासन की बात करें तो प्रसासन के यहां पर भी यहां देखार जाएं निगर निगम की बात करें तो में चौराये पर अलाव जल्ले हैं तमाम ऐसे चौराये जहां पर अलाव ने जल्ले है गरीब लोगों कमल इवाटे गए लोग सलकों पर रात में खुले आस्मान के सोते नजर आते हैं लेकिन हम लेकिन चोड़ा पर जलते थे वह लेकिन लोगा पर सब्सक्राइब अबनाों भी हुझ नहीं जलते ते इ siitä कि का देग्त चवराओ को लोग होगा। जहासी में सबसे ज़्यादा ठंड पड़ी है ऐसे में रेन बसेरों की क्या कुछ विवस्ता की गई है वहाँ पर क्योंकि जो निनितम पारा है 3.9 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड हुआ है जहासी में जहासी की बात करें तो जहासी में बिल्कुँ सही है कि रात्री में तीन डिग्री सेल्सियस पारा चला गया तो अभी मोझूद हमें 5 शलरा है कडाके की सर्दी है रेन बसेरों की बात करें ते रेन बसेरों में जो कमल हैं लेकिन परसासन की बात करें तो परसासन का डीला रवाईया देखा जा रहा है जी जी बिल्कुल और विनीदा आप हमारे साथ बने रहे हैं फिलाल आप सभी का हमारे साथ जोड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया